नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से सबका Books wale Bhaiya पे। साल खत्म हो रहा है, जी हाँ, 2023 इज ऑलमोस्ट एंडिंग और हर साल के एंड की तरह मैं फिर से लाया हूँ आपके पास अपनी list of favourite books of this year. तो जी हाँ, इस बार बात कर रहा हूँ books of 2023, 10 books which I enjoyed reading most. तो ये वीडियो जो है, ये वीडियो बनाना मेरे को सबसे ज़्यादा पसंद है साल के एंड में, क्योंकि एक ही वीडियो में आप देखते हैं कि बहुत से अलग-अलग टाइप्स की बुक्स के बारे में आ, मैं बात करता हूँ, अलग-अलग जॉनरास, चाहे वो हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, फिक्शन हो या कुछ भी हो। तो एक ही वीडियो में बहुत सारी वैरायटी जो है वो मिलती है। तो जैसा मैंने कहा कि मेरे सबसे पसंदीदा वीडियोज़ में से रहता है talking about books for the entire year. तो दोस्तों, इस समय मैं बात करूंगा 10 ऐसी किताबों की जो मैंने इस साल पढ़ी और मुझे सबसे अच्छी लगी। इनमें से कुछ के वीडियोस मैं पहले बना चुका हूँ, आपने कुछ की डिटेल्ड वीडियोस इसके देखे होंगे और कुछ के वीडियोस मैंने नहीं बनाए और मैं सिर्फ इस वीडियो में कवर कर रहा हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं bestbooks of 2023। पहली बुक है Revolutionaries by Sanjeev Sanyal, the other story of how India won its freedom. Sanjeev ji जाने माने अर्थशास्त्री हैं, हिस्टोरियन हैं, prime minister economic advisory council के वो मेंबर हैं और जाने जाते हैं अपने अर्थव्यवस्था दृष्टिकोण के साथ साथ अपनी हिस्ट्री की बुक्स के लिए। इनकी पहले भी मैंने बुक्स का रिव्यू करा है। In fact coincidentally Revolutionaries by Sanjeev Sanyal की जो ये बुक है, इस साल के शुरू में सबसे पहले मैंने यही बुक पढ़ी थी और मेरा सबसे पहला वीडियो भी इसी पे है। तो दोस्तों, ये बुक बताती है आपको भारत की आज़ादी के उस पहलू की जिसको आज तक आप कहें कि डिटेल में नहीं समझा गया। तो ये बुक बताती है हमारे क्रांतिकारियों की कहानी, जी हाँ, रेवोल्यूशनरी जिसको हम क्रांतिकारी कहते थे, जैसे शहीद भगत सिंह थे, रास बिहारी बोस, सचेंद्रनाथ सान्याल, बाघा जतिन, वीर सावरकर, सुभाष चंद्र बोस, इन सब का क्या योगदान रहा भारत के फ्रीडम स्ट्रगल में। आमतौर पर हम देखते हैं कि हम मानते हैं कि भारत की आज़ादी का जो आज़ादी का संघर्ष का इतिहास जो है वो एक लार्जली नॉन वायलेंट रेवोल्यूशन रहा, जिस which was led by Mahatma Gandhi. लेकिन संजीव जी कहते हैं कि महात्मा गांधी के कंट्रीब्यूशन अपनी जगह और बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई डाउट नहीं, लेकिन रेवोल्यूशनरीज हमारे क्रांतिकारियों का इतिहास में एक बहुत बड़ा योगदान है जिसको हमें समझना चाहिए। तो वो ऐसे ही तमाम क्रांतिकारियों की जिनके मैंने नाम लिए उनके बारे में बताते हैं, उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा भारत के फ्रीडम स्ट्रगल में, और साथ साथ वो इस मिथ को ब्रेक करते हैं कि ऐसा नहीं था कि ये जो हमारे क्रांतिकारी थे ये सब अलग अलग ऑपरेट करते थे। वो कहते हैं ये एक ये कोहेसिव ग्रुप की तरह ऑपरेट करते रहे और अनडाउटेडली जिस जिस तरह से non violent cooperation movement, non violent movement का योगदान रहा, इन क्रांतिकारियों की कुर्बानियों का भी एक बहुत बड़ा योगदान रहा। इनफैक्ट वो कहते हैं कि आप आज़ादी के इतिहास को इन क्रांतिकारियों के इतिहास के बना या कांग्रेस के इतिहास को जिन्होंने, जिस पार्टी ने आज़ादी की लड़ाई में इतना बड़ा योगदान दिया, आप इसको अलग नहीं देख सकते। तो संजीव जी कहते हैं कि हम कोई ऑल्टरनेट हिस्ट्री नहीं ला रहे लोगों के सामने, वही हिस्ट्री ला रहे हैं जो आज तक आप कह सकते हैं कि कुछ हद तक या काफ़ी हद तक इग्नोर हुई है। तो जी हाँ, बहुत से ऐसे क्रांतिकारी जिन्होंने देश के लिए कुर्बानी दी, देश के लिए बलि दी और भारत को आज़ाद बनाने में एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ये वो कहानियां हैं जो मैं कहूँगा हर हिंदुस्तानी को अवश्य पढ़नी चाहिए। दोस्तों दूसरी बुक है 1947 to 57 India the birth of a republic by historian Chandrachud Ghosh. Chandrachud ji काफ़ी जाने पहचाने हिस्टोरियन हैं। सुभाष चंद्र बोस पे इन्होंने अनुज धर के साथ मिलकर बहुत डिटेल स्टडी करी है। सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु से जुड़े हुए जो रहस्य हैं, जो बातें ऑफिशियल लेवल पे आज भी क्लियर नहीं है, इन्होंने बहुत डिटेल में स्टडी करके बहुत ही बेहतरीन किताबें लिखी हैं। और ये उनकी किताब है जो आपको बताती है आज़ादी के बाद के पहले दशक के बारे में क्या था, कैसा था भारत और क्या बदलाव आए भारत में एक रिपब्लिक में। तो दोस्तों जब हम आज़ादी के समय की बात करते हैं, अक्सर जो आप देखेंगे हिस्ट्री बुक्स में जो नैरेटिव है वो रिस्ट्रिक्टेड रहा है अबाउट द फ्रीडम मूवमेंट और हमारे आज़ादी के समय का। लेकिन चंद्रचूड़ जी बताते हैं कि पहले दस साल किस तरह से भारत के लिए क्रूशियल थे और जैसा मैंने कहा कि हमारा जो व्यू आमतौर पर या जो अंडरस्टैंडिंग रही है वो रिस्ट्रिक्टेड रही है टू जैसे भारत की आज़ादी के बाद जो इमीडिएटली बाद जो इश्यूज हुए, जैसे कि रिफ्यूजीज़ की सेटलमेंट, जो रायट्स हो रहे थे इंडिया और पाकिस्तान बनने के बाद, या हमारा गणतंत्र दिवस इंडिया जब फॉर्म हुआ एज ए रिपब्लिक। लेकिन चंद्रचूड़ जी बताते हैं कि तमाम ऐसे इश्यूज थे जिन्होंने भारत के पहले दशक को और आगे के भारत को शेप अप करा। तो बताते हैं वेरी इंपॉर्टेंटली रिफ्यूजीज की सेटलमेंट था, प्रिंसली स्टेट्स का डिसीजन लेना जिसमें सरदार पटेल ने बहुत अहम भूमिका निभाई। उसके साथ इंपॉर्टेंटली नेहरू और पटेल के रिलेशन, जी हाँ, अक्सर एक थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल मुद्दा माना जाता है कि नेहरू और पटेल दोनों एक दूसरे से कंप्लीटली एग्री नहीं करते थे बहुत से इश्यूज पर। इसके साथ साथ वो बताते हैं first amendment to the constitution in 1950, जी हाँ, और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं कहूँगा भारत के इतिहास का ऐसा अध्याय है जिसको सरप्राइजिंगली उतना इंपॉर्टेंस नहीं दिया जितना दिया जाना चाहिए था। इस पर शायद एक या दो साल पहले एक बुक लिखी गई थी, लेकिन मेरे अलावा मेरे विचार में उसके अलावा हार्डली इस इस टॉपिक को टच किया गया है। लेकिन Chandrachud ji first amendment to the constitution के बारे में भी बताते हैं। इसके साथ साथ इंसर्जेंसीज जहां जहां भारत फेस कर रहा था उनके बारे में, और एक जो बहुत इम्पॉर्टेंट मेरे को इसमें चैप्टर लगा वो था पंडित नेहरू पर। जी हाँ, तो पंडित नेहरू जैसा कि हम देखते हैं कि अक्सर मैंने जितना पढ़ा है हमें दो अपोजिंग व्यूज मिलते हैं। कुछ लोग पंडित नेहरू को एक बहुत महान नेता बताते हैं और कुछ पंडित नेहरू को सिर्फ क्रिटिसाइज करते हैं। लेकिन चंद्रचूड़ जी पंडित नेहरू को as a prime minister, as a person जैसा उन्होंने समझा है वो बहुत क्लियरली और मैं कहूँगा एक काफ़ी अनबायस्ड वे में देखकर पंडित नेहरू के बारे में अपने व्यूज़ रखते हैं। जहां उनको लगा कि पंडित जी की गलतियां थी वो वो भी बताते हैं, और जहां उनको लगा कि पंडित नेहरू ने सही किया वो वो तथ्य भी आपके सामने रखते हैं। तो एक बहुत वेल रिसर्च्ड बुक मैं कहूँगा और एक बहुत इसको आप अनबायस्ड एक पॉलिटिकल नैरेटिव कह सकते हैं, जो मेरे विचार में आजकल एक रेयरिटी बनता जा रहा है, क्योंकि हर लेखक भी कहीं ना कहीं अपने बायसेस को ला रहा है। तो चंद्रचूड़ जी की इस बात पे अवश्य तारीफ बनती है कि वो एक एक अनबायस्ड नैरेटिव आपके सामने रखते हैं और बहुत से तथ्यों को उजागर करते हैं जो हम आमतौर पर भारत के इतिहास में जिनने हम हमने जिनको अक्सर इग्नोर किया है। तो एक और बुक जो मैं आपको डेफिनेटली इस साल के लिए रिकमेंड करता हूँ। दोस्तों, तीसरी बुक है hidden potential by Adam Grant. Adam Grant जी हाँ, जाने माने ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं, वॉर्टन में जाने माने लेखक हैं और उन्होंने ऑलरेडी काफ़ी बुक्स लिखी हैं। तो ये बुक बताती है आपको सक्सेस के बारे में, और इससे पहले कि आप सोचें कि वेट सक्सेस के बारे में ऑलरेडी बहुत से ऑथर्स ने बहुत सी बातें लिखी हैं, तो प्लीज़ सक्सेस लिटरेचर ऑलरेडी दुनिया में बहुत है। आ, लेकिन एडम ग्रांट जैसा मैंने कहा एक बहुत जाने माने लेखक हैं और किसी वजह से हैं, जैसा कि बुक पढ़ के आपको अंदाज़ा मिलेगा। तो दोस्तों वो बताते हैं about the mindset of success. तो जैसे कि वो बात करते हैं कि हम अक्सर बहुत से लोगों से इंस्पिरेशन लेते हैं जो जो कामयाब हैं, सक्सेसफुल हैं, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि हमारी अप्रोच क्या होनी चाहिए टू बिकम सक्सेसफुल। तो वो उस अप्रोच के बारे में बताते हैं जो आपको यूज़ करना चाहिए ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए। बताते हैं कैसे हमारे जो पोटेंशियल्स हैं हम उनको रियलाइज़ नहीं करते हैं और हम हमें करना चाहिए और हम कर सकते हैं। तो कुछ उनके की पॉइंट्स जो हैं इस बुक में जिसके बारे में बताते हैं, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। पहली बात, growth is not about the genius you possess, it's about the character you develop. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि अक्सर हम अपने सक्सेस को, अपनी ग्रोथ को अपने टैलेंट से लिंक करते हैं। अगर आप टैलेंटेड हैं, आपके अंदर कोई हुनर है, तो ही आप एक चीज़ कर सकते हैं। लेकिन वो ये कहते हैं कि आगे बढ़ना किसी भी चीज़ में जीन आपके जीनियस या आपके टैलेंट से ज़्यादा it's about the character you develop. कहते हैं आपको वो अपना एक कैरेक्टर या अपना मोटिवेशन स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा किसी चीज़ में आगे बढ़ने के लिए, कि ना कि सिर्फ पोटेंशियल से। तो यही वो बात करते हैं कि एक हमारा पोटेंशियल है जो बहुत विजिबली हमको दिखता है, लेकिन साथ में एक हिडन पोटेंशियल है जिसको हमें अपने हार्ड वर्क से आगे लाना है। I think ये सबसे की पॉइंट जो है इस बुक का वो ये है कि कैसे आप किसी भी चीज़ में आगे बढ़ सकते हैं with the right mindset and the right process. तो आगे वो एक और बात करते हैं जो मुझे शायद सबसे पसंद आई थी। उन्होंने कई बातें करी हैं, जैसे every day we should add value. जी हाँ, I think बहुत लोग इस बात पे एग्री करेंगे। Compare with yourself over time to measure progress. तो सबसे मुझे बात अच्छी लगी उनकी वो थी embrace discomfort as it is a sign of growth. आपको डिसकंफर्टेबल होना पड़ेगा, सिर्फ कंफर्ट जोन में रहकर, जैसा कि बहुत लोग कहते हैं, आप आगे नहीं बढ़ सकते। आपको कहीं ना कहीं डिस्कम्फर्ट को एम्ब्रेस करना पड़ेगा, क्योंकि वही असली साइन है ग्रोथ का। तो दोस्तों वो ये ये नींव रखते हैं कि कैसे यदि आपको एक चीज़ में आगे बढ़ना है, जहां पे जैसा कि वो कहता है आपका पोटेंशियल आपको लगता है नहीं है, तो वो पोटेंशियल कैसे बनाया जाए। तो ये वो तथ्य रखते हैं और मेरा मानना है कि बहुत ही प्रैक्टिकल एडवाइस है। हाँ, आप कह सकते हैं कि ईजी टू फॉलो नहीं होती हैं एडवाइसेस, लेकिन वो खुद कहते हैं कि आपको डिस्कम्फर्ट को एम्ब्रेस करना है अगर आपको आगे बढ़ना है तो। कंफर्ट जोन में रहकर कोई आगे नहीं बढ़ता। और जैसा कि हर बार अपने बहुत उनका अच्छा तजुर्बा रहा है जीवन का, अपने एक्सपीरियंसेस से वैसे कई आपको इंस्टेंसेस स्टोरीज के थ्रू बताते हैं, तो एक बहुत ही प्रैक्टिकल सेल्फ हेल्प बुक में इसको मानता हूँ। और मैं एक फ़ैन हूँ एडम ग्रांट का, मैंने उनकी पहले भी और भी बुक्स पढ़ी हैं, तो अनडाउटेडली मेरे इस साल की ये पढ़ी हुई सबसे फेवरेट बुक्स में से है। दोस्तों अगली बुक है same as ever by Morgan Housel. जी हाँ, मॉर्गन हाउसेल एक जाना पहचाना नाम है। इन्होंने एक बुक लिखी थी साइकोलॉजी ऑफ मनी, जो कि इंटरनेशनल बेस्ट सेलर बुक थी और बहुत ही प्रैक्टिकल एडवाइजेस थी about money, about the psychology of money, जैसा कि आप कह सकते हैं। और मैंने भी उस बुक का रिव्यू करा था। तो मॉर्गन हाउसेल आए हैं फिर से एक बार अपनी नई बुक सेम एज एवर के साथ। और जी हाँ, जो सबसे खास बात है इस बुक की कि हम जब भी बात करते हैं किसी भी एस्पेक्ट में, हमेशा ये कहते हैं कि फ्यूचर में क्या होगा और क्या नया होगा। हर कोई कहता है कि embrace the future, embrace uncertainty, embrace uncertainty, ये सब बहुत क्रिटिकल बातें हैं फ्यूचर बनाने के लिए। लेकिन मॉर्गन हाउसेल एक डिफरेंट अप्रोच लेते हैं। वो ये कहते हैं कि हम ऑब्सेस्ड हैं कि क्या नया होगा uh, दुनिया में, चाहे हमारी जॉब हो, करियर हो, इकोनॉमी हो, पॉलिटिक्स हो, एनीथिंग। वो ये कहते हैं कि हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है कि सेम क्या रहेगा। वो ये कहते हैं कि आप ये मत पूछिए कि दस, ये भी पूछिए, लेकिन इस बात को इंपॉर्टेंस दीजिए। हम इंपॉर्टेंस देते हैं कि दस साल बाद नया क्या होगा, बीस साल बाद नया क्या होगा। वो कहते हैं कि आप ये ज़रूर ध्यान में रखिए कि दस साल बाद भी सेम क्या रहेगा और हमें जो सेम रहेगा उसको भूलना नहीं है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और मेरा मानना है कि चाहे विचार में आपको शायद एक ऑर्डिनरी सी बात लगे कि ओके ये तो बहुत एवरेज सी बात है, इसमें क्या है कि दस साल नहीं बदलेगा, वो यही बताते हैं कि हम इस अप्रोच को रख के कैसे अपने जीवन को, अपने करियर को बेहतर बना सकते हैं। और हर बार की तरह वो बहुत से stories, real life actual stories, anecdotes देते हैं बुक में, जो आपको सही मायने में ये सोच लाने पर मजबूर करता है कि हाँ, वास्तव में हमें ये देखना बहुत ज़रूरी है कि हम क्या चीज़ें सेम रहेंगी और कैसे हम उसके लिए भी अपने आप को प्रिपेयर करें। तो कुछ इनके कोट्स मैं साथ में बताना चाहता हूँ जो मुझे बहुत पसंद आए। जो पहला ही मुझे सबसे अच्छा लगा था, if you do not know history you cannot know the present और द फ्यूचर. इसमें खास बात यह है कि अगर आप सक्सेस लिटरेचर पढ़ते हैं तो बहुत से ऐसे सक्सेस लिटरेचर लिखने वाले फेमस लोग रहे हैं या बहुत से सक्सेसफुल लोग रहे हैं जो हमेशा इतिहास पर फोकस करने को कहते हैं। तो Morgan Housel is no different, वो डेफिनेटली कहते हैं if you do not know history you can not know the present the future. और एक और कोट जो मुझे बहुत अच्छा लगा वो था, if you want to be happy You should start with low expectations. जी हाँ, अगेन लो एक्सपेक्टेशंस रखना सही मायने में हैप्पीनेस का एक एक सोर्स माना जाता है। आप कभी भी एक्सपेक्टेशंस ओवर द टॉप नहीं रख सकते, आप बिल्कुल आ, बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस नहीं रख सकते यदि आप खुश रहना चाहते हैं। It's very important that you actually have low expectations. Third जो एक और कोट uh, मुझे बहुत अपीलिंग लगा वो ये था कि progress takes time while catastrophes occur suddenly. तो यदि कुछ कुछ बर्बाद होना है, बहुत बड़ा कुछ प्रॉब्लम होना है, वो एकदम से होता है, लेकिन प्रोग्रेस टेक्स टाइम। और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अक्सर हम देखते हैं हम सक्सेस के बारे में हम बहुत ज़्यादा उसको एक टाइम बाउंड मैनर में देखना चाहते हैं। हमें लगता है कि जल्दी होए, सडनली होए, हम जैसे कहते हैं ओवरनाइट सक्सेस एंड ऑल। लेकिन वो ये कहते हैं कि जब आप प्रोग्रेस देखते हैं तो प्रोग्रेस हमेशा ओवर टाइम होता है, प्रोग्रेस कभी भी एक साथ एकदम से नहीं होता। लेकिन अगर मुसीबत आनी है तो वो एकदम से आती है। और मेरा तो मानना है कि किसी भी व्यक्ति को आप सक्सेस लिटरेचर पढ़ें ना पढ़ें जो भी, लेकिन ये चीज़ अपने माइंड में रखनी बहुत ज़रूरी है कि progress takes time while catastrophes occur suddenly. तो यहाँ ऐसे कई एनेक्डोट्स, कोट्स, ऐसे रियल लाइफ स्टोरीज के साथ साथ मॉर्गन हाउजल अपनी बात को बहुत एक फिर से प्रभावी तरीके से कह पाए हैं। और वंस अगेन ये बुक जो मेरी 2023 की फेवरेट बुक्स में से है। फ्रेंड्स, अगली बुक है the long game how the Chinese negotiate with India by Vijay Gokhale. तो विजय गोखले जी एक करियर डिप्लोमेट रहे हैं, इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी भी रहे हैं और उन्होंने बुक लिखी है इंडिया चाइना रिलेशंस पे। तो पहली बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि यदि आपको इंडिया चाइना रिलेशंस पर अगर सिर्फ एक बुक पढ़नी हो तो वो ये बुक होनी चाहिए। मैंने काफ़ी बुक्स इस पे पिछले एक डेढ़ साल पे पढ़ी हैं और मेरे विचार में अगर मैंने जैसे कहा कि अगर एक ही बुक पढ़नी है तो इससे बेहतर कोई बुक नहीं हो सकती। तो विजय जी ने six historical events between India and China diplomatic स्तर पर जो इवेंट्स रहे हैं उनके माध्यम से दिखाया है कि कैसे रहे हैं भारत और चाइना के रिलेशंस, क्या इंडिया से गलतियां हुई हैं और क्या हमारा फ्यूचर अप्रोच होनी चाहिए। तो जैसा कि उन्होंने कई मुद्दे हाईलाइट करे हैं कि सबसे पहले पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को जो हमने डिप्लोमेटिकली हम एक रिकॉग्निशन दे रहे थे 49 में, वो एक मिस स्टेप था, एक गलत स्टेप था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इंडिया के एंड से वो हुआ जो डिप्लोमेटिकली इंडिया का एक, एक आप कह सकते हैं कि फेलियर रहा है। इसके अलावा बात करते हैं तिब्बत की, उसमें भी वो इंडियन लीडरशिप को क्रिटिसाइज करने से नहीं चूकते कि किस तरह से इंडिया की गलती की वजह से अगर आप देखें जो तिब्बत एक एक कंट्रोवर्शियल स्टेट है, एक कंट्रोवर्सी है बिटवीन इंडिया एंड चाइना, कैसे उसमें इंडिया की लीडरशिप कहीं ना कहीं जिम्मेदार है। बट बहरहाल वो सिर्फ क्रिटिसिज्म नहीं करते, उसके अलावा वो और बातें बताते हैं जैसे सिक्किम। जी हाँ, सिक्किम जैसा कि हम सब जानते हैं इंडिया में बाद में मर्ज हुआ था, चाइना का क्या रोल रहा था सिक्किम को इंडिया से दूर रखने में। इसके अलावा इश्यूज थे जैसे जब इंडिया ने न्यूक्लियर टेस्ट करे थे तो चाइना का एक बहुत बड़ा योगदान था इंडिया को इंटरनेशनल स्टेज पर आइसोलेट करने का। तो ऐसे सिक्स इंसिडेंट्स वो बताते हैं कि कैसे चाइना डिप्लोमेटिकली इंडिया के आप कह सकते हैं कि अगेंस्ट रहा है, कैसे हमारे जो एक थ्रेट है वो वास्तव में चाइना से है। और वो कहते हैं हर भारतीय को और इंडियन लीडरशिप को ये बात बहुत सही से समझनी चाहिए कि क्यों चाइना हमारे लिए एक एक रिस्क रिस्की नेशन के तौर पर है, एक, एक खतरा पोज करता है। हम अक्सर बात करते हैं कि पाकिस्तान या टेररिज्म की बात है, लेकिन कैसे चाइना भी हमारे लिए एक एक रिस्क है। और जैसा मैंने कहा, छः इंसिडेंट्स के माध्यम से उन्होंने बहुत ही अच्छे डिटेल में उन इश्यूज़ को समझाया है और क्या भारत की गलतियां रही हैं और क्या एक बेहतर फ्यूचर के लिए इंडिया को आगे करना चाहिए। इसके साथ साथ एक बात कहना चाहूँगा, लास्ट चैप्टर जो है वो है नेगोशिएशंस पर। ऑल्दो उन्होंने डिप्लोमेटिक नेगोशिएशंस की बात करी है, बट यदि आप जानना चाहते हैं कि नेगोशिएट कैसे करा जाना चाहिए, सिर्फ डिप्लोमेटिक स्तर पर नहीं, कहीं भी चाहे आप अपनी जॉब में, अपने बिजनेस में, तो ये बुक ज़रूर पढ़िए। तो जी हाँ, सिर्फ geopolitics के शौकीन नहीं, यदि आप मैंने कहा नेगोशिएशंस के बारे में भी जानना चाहते हैं तो इस बुक का जो लास्ट चैप्टर है negotiations, that's a must must read. तो ओवरऑल जैसा मैंने कहा, अब extremely well written book, Vijay ji का डिप्लोमेटिक एक्सपीरियंस झलकता है इस बुक में, और this is one of the books in 2023 I read and I very strongly recommend. The next book is The Scam by Sucheta Dalal and Debashish Basu. Okay, this is a very old book. जी हाँ, ये काफ़ी पहले लिखी गई थी और ये बुक है अबाउट the Harshad Mehta scam, और इसके अपडेटेड वर्जन्स में उन्होंने जो ऑथर्स हैं उन्होंने और स्कैम्स का भी जिक्र करा है। तो दोस्तों 1992 का स्कैम जो कि इंडिपेंडेंट इंडिया के एक बहुत बड़े स्कैम्स में से एक था, सुचेता दलाल और देबाशीष बासु ही वो जर्नलिस्ट थे जिन्होंने स्कैम को उजागर करा था और इंडिया के सामने रखा था। तो बहुत डिटेल में उन्होंने स्कैम के बारे में बताया है और ये बुक पढ़ के आपको रियलाइज होगा, इनफैक्ट जिन लोगों ने ये सीरीज देखी है 1992 स्कैम 1992, वो इसी बुक पर ही बेस्ड थी। तो आपको इस स्कैम के बारे में पता चलता है और एक तरह से जैसा मैंने कहा उनकी कवरेज इतनी एक्सटेंसिव है कि आप ये रियलाइज करते हैं कि ये सिर्फ एक हर्षद मेहता स्कैम नहीं था, कैसा उस टाइम वीक फाइनेंशियल सिस्टम था इंडिया का, कैसे बैंक्स या एजेंट्स या बहुत सरकारी और प्राइवेट या इवन फॉरेन बैंक सिस्टम को मैनिपुलेट कर रहे थे अपने यूज़ के लिए। तो सबसे बड़ी जो आपको लर्निंग मिलती है वो ये है कि हमारा सिस्टम, ओवरऑल सिस्टम कितना ज़्यादा करप्ट था, और सिर्फ इसको अगर हम हर्षद मेहता के नज़रिए से देखें तो वो देखना शायद थोड़ा सा गलत होगा। तो एक पूरा आपके सामने वो खांचा खड़ा होता है कि क्या था इंडिया का financial system which led activities like this to to continue. तो एक जो सबसे बड़ी लर्निंग मैं कहूँगा इस बुक की यही है कि ये आपको यही बताती है कि ओवरऑल हमारे सिस्टम में क्या गलतियां थी। इसके साथ साथ उन्होंने और स्कैम्स को भी कवर करा है, जैसे Ketan Parekh scam, the JPC fiasco, ऐसे करें। बट जैसा मैंने कहा कि कहीं ना कहीं वो सिर्फ स्कैम पर रिस्ट्रिक्टेड नहीं रहती, वो आपको पूरे इकॉनमी, बिजनेस सेक्टर्स और पूरा उस सिस्टम के बारे में बताती हैं। और जैसा कि सुचेता दलाल ने खुद इस स्कैम को एक्सपोज करा था, तो मैं वही कहूँगा कि शायद इस इस बुक पे इस बुक को लिखने के लिए सुचेता जी और देबाशीष से बेहतर कोई व्यक्ति हो नहीं सकता था। तो financial sector, financial sector manipulation, scams, frauds, ये सब में दिलचस्पी रखते हैं तो इस बुक को ज़रूर ज़रूर पढ़िए। मैंने इस बुक को पढ़ा और बहुत मैं दोनों ऑथर्स को इस बुक के लिए अप्रिशिएट करता हूँ। फ्रेंड्स, अगली हो गया मेगा थ्रेट्स पे नूरियल रुबीनी। ये एक जाने माने अर्थशास्त्री हैं, इनको डॉक्टर डूम कहा जाता है। जी हाँ, क्योंकि इनकी बहुत सी प्रेडिक्शंस जो हैं वो काफ़ी आप कह सकते हैं एक्सट्रीम होती हैं। एक्सट्रीम इन द सेंस उनको जिस तरह से लगता है वो बातों को उसी तरह से कहते हैं, और उनके कई ऐसे व्यूज़ रहे हैं about world economy, global economy related to recessions and all, जो बहुत आप कह सकते हैं कि रोजी सिनेरियो फ्यूचर का नहीं प्रेडिक्ट करते हैं। तो बहरहाल वो आए अपनी इस बुक मेगा थ्रेट्स पे, जी हाँ, और इसमें वो बताते हैं दस ऐसी बड़ी थ्रेट्स जो the world as a whole, the world economy as a whole face करेगा in the very near future. कुछ हमारे सामने हैं ही, जैसे जो सबसे बड़े डेट क्राइसिस है। जी हाँ, अनडाउटेडली जैसा कि आप देखें कि बहुत से विकसित देशों में जो overall debt as a percentage of GDP वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, वो एक अनसस्टेनेबल लेवल्स पे है, चाहे हम चाइना हो, चाहे अमेरिका हो या कुछ यूरोपियन देश हो। इंडिया में पिछले दिनों बात आई थी कि the government debt as a proportion GDP is rising significantly. तो इसका क्या इम्पैक्ट होगा, लाइकली इम्पैक्ट, तो इसके बारे में बताते हैं। इसके अलावा एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से क्या क्या खतरे हो सकते हैं, जी हाँ, और अभी आई थिंक ये कल की ही न्यूज़ है कि आया कि गूगल में about thirty thousand jobs are at risk because of artificial intelligence. तो जी हाँ, सब जानते हैं इन खतरों को, लेकिन नूरियल रुबीनी क्योंकि खुद एक अर्थशास्त्री रहे हैं तो इन बातों को एक कॉमन मैन से ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। उन्होंने ऐसे दस मेगा ट्रेंड्स के बारे में बात करी है। अदर देन अबाउट पॉपुलेशन, जी हाँ, सब जानते हैं आपकी globally population is on the decline, जो अपने आप में एक अच्छा इंडिकेटर नहीं है। बहुत सी कंट्रीज में इसका मतलब है कि the proportion of the elderly people is going to increase, तो उनको उनका भरण पोषण, उनको सपोर्ट सिस्टम देने के लिए गवर्नमेंट्स को चैलेंज फेस करना पड़ेगा आने वाले टाइम में। तो ऐसे दस बड़े खतरे जो आप समझ ले पूरे विश्व के लिए है, सिर्फ एक स्पेसिफिक कंट्री के लिए नहीं, वो अपनी रिसर्च के बेसिस पर बताते हैं। और एडम ग्रांट ने ही, जिनकी मैंने बुक का भी चर्चा करा था, उन्होंने एक बहुत सही बात लिखी थी इस बुक के बारे में कि Nouriel's aim is not to scare you but to prepare you. तो बुक पढ़ के आप उसको एक वो डूम्स डे थ्योरी ना समझें, उन्होंने बहुत लॉजिकल बातें कही हैं। और बुक पढ़ के मैं कहूँगा कि यही आपको कंक्लूजन निकालना होगा कि ऐसे में आप एज एन इंडिविजुअल अपने लिए फ्यूचर के लिए क्या कर सकते हैं, या इनफैक्ट कोई गवर्नमेंट्स या पॉलिसी मेकर्स भी उसको पढ़ें तो आई थिंक सबसे बड़ा जो इसका एम होना चाहिए वो यही है कि वो आपको प्रिपेयर करवाए कि आने वाले समय में जो हमारे सामने ये दिक्कतें आएंगी उसके लिए हम कैसे प्रिपेयर हों। तो यदि आप वर्ल्ड अफेयर्स, geopolitics, इकोनॉमी, इन सब में दिलचस्पी रखते हैं तो undoubtedly a very very strong recommendation. दोस्तों नेक्स्ट बुक है Modi the challenge of 2024 by Minhaj Merchant. बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं मिन्हाज जी, जाने माने पत्रकार, काफ़ी ऑलरेडी बुक्स लिख चुके हैं। जब मैंने बुक पढ़नी शुरू करी थी तो मेरे मन में एक विचार था कि ये एक प्रो मोदी बुक होगी और it will be focusing on the 2024 elections. Although मैं मिन्हाज जी को बहुत टाइम से फॉलो करता रहा हूँ, उनके ट्वीट्स पढ़ता हूँ, उनके बहुत आर्टिकल्स पढ़ता हूँ, बट बुक पढ़ के मुझे रियलाइज़ हुआ कि a it's not completely a pro Modi book. उन्होंने जहाँ जहाँ प्राइम मिनिस्टर मोदी या बीजेपी की नीतियों को गलत समझा है, उन्होंने बहुत ओपनली अपने व्यूज़ रखे हैं, पहली बात। दूसरी बात कि इस बुक में उनका जो पूरा आप कह सकते हैं जर्नलिस्टिक करियर है, जैसा मैंने कहा मिन्हाज जी एक बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, पूरा जर्नलिस्टिक करियर और उनकी जो अंडरस्टैंडिंग रही है भारत के बारे में वो रिफ्लेक्ट होती है। तो बुक है 2024 के इलेक्शंस के बारे में, लेकिन ये सिर्फ 2024 के इलेक्शंस के बारे में नहीं है जी। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोदी को समझने के लिए भारत को समझा है और भारत को समझने के लिए उन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोदी को समझा है। तो बुक में जैसा मैंने कहा वो ना सिर्फ ये बताते हैं कि भाजपा कित कब जीती और जीतेगी या नहीं जीतेगी, वो भारत को साथ में समझ रहे हैं, भारत की प्रॉब्लम्स को समझ रहे हैं, उस हिसाब से क्या सोल्यूशंस हो सकते हैं। तो बुक का जो आप कह सकते हैं स्पेक्ट्रम है वो बहुत वाइड है। तो आप उसको सिर्फ एक इलेक्शन बुक ना समझिए जिसमें आपको मोदी की तारीफ या बुराइयां मिलेंगी। आप ये बुक आपको मौका देती है भारत को समझने का, भारत की प्रॉब्लम्स को समझने का और कैसे उसमें लीडरशिप कहाँ फिट होती है, कहाँ फिट नहीं होती है। एक बहुत comprehensively detailed well written book जो मैं रेकमेंड करूंगा यदि आप पॉलिटिक्स में, इवन हिस्ट्री में, गवर्नेंस के मैटर्स में या इलेक्शंस में दिलचस्पी रखते हैं तो इस बुक का ज़रूर पढ़िए। और मैं रिपीट करूंगा, ये सिर्फ एक इलेक्शन बुक नहीं है, ये बुक एक प्रयास है भारत को समझने का। दोस्तों लास्ट दो बुक जो कि दो फिक्शन है, तो पहली बुक जो है वो है सुधा मूर्ति जी के द्वारा कॉमन येट अनकॉमन, 14 स्टोरीज हैं अबाउट रियल लाइफ। तो जी हाँ, मैं शॉर्ट स्टोरीज का वैसे बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, मैं काफ़ी शॉर्ट स्टोरीज पढ़ता हूँ और सुधा जी इस बार उनकी मैं लगभग सारी ही बुक्स पढ़ी हैं। तो दोस्तों ये कहानियाँ हैं, 14 कहानियाँ अबाउट द कॉमन पीपल. अक्सर हम देखते हैं जब हम कहानी की बात करते हैं तो हम बात करते हैं एडवेंचर, थ्रिलर, फैंटेसी, या कहानियाँ प्रसिद्ध लोगों के बारे में, लेकिन ये कहानियाँ हैं बहुत ही ऑर्डिनरी लोगों के बारे में जिनको शायद कोई नहीं जानता। तो यदि आप कल्पना करें उस दुनिया की जो आज से शायद तीस साल पहले होती थी, जब हम शायद सक्सेस के पीछे भागते नहीं थे, एक बहुत ऑर्डिनरी लाइफ जीते थे अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, अपने आस पड़ोस के लोगों के साथ। और यदि आपने पुराने ज़माने की अगर से मालगुडी डेज जैसी कहानियाँ अगर पढ़ी हैं तो आप कुछ कुछ समझ जाएंगे कि मैं किस तरह की कहानियों की तरफ इशारा कर रहा हूँ। जो कहानियाँ जब लोग आपस में जुड़े हुए होते थे, जब Facebook और व्हाट्सएप नहीं होते थे, लेकिन लोग एक दूसरे को बेहतर जानते समझते थे। तो ऐसे ऑर्डिनरी लोगों की जो, और ये कहानियाँ इंस्पायर्ड हैं सुधा जी की अपने बचपन से, अपना जो उन्होंने ज़िंदगी देखी है उससे। तो यदि अगर आप उस उस एरा में जाना चाहते हैं जहाँ बहुत सिंप्लिसिटी थी दुनिया में, कॉम्प्लेक्सिटी नहीं थी, जहाँ हम सुपर हीरोज़ की बात नहीं करते थे, पॉलिटिकल अपहीवल्स की बात नहीं करते थे, वर्ल्ड इकॉनमी कितने परसेंट से ग्रो करेगी या क्या होगा या क्या नहीं, बहुत सिंपल डेली बेसिस पे जैसे ज़िंदगी चलती थी, ऐसी अगर कहानियाँ पढ़ना चाहते हैं तो एक बहुत ही बेहतरीन तरह से लिखी गई चौदह कहानियाँ सुधा जी आपके सामने लाई हैं। और अनडाउटेडली मैंने बुक पढ़ी तो मैंने उसी टाइम में सोचा था कि ये अनडाउटेडली मेरी इस साल की bestbooks में से होने वाली है। दोस्तों लास्ट बुक मैं अब ख़त्म करूंगा इस वीडियो को। लास्ट बुक है the wife upstairs by Rachel Hawkins. तो जी हाँ, ये थ्रिलर राइटर है और जो लोग मेरे वीडियोस देखते हैं, मैं थ्रिलर्स का काफ़ी शौकीन हूँ। The wife upstairs book है अबाउट अ गर्ल जिसको एक लड़का मिलता है एडी, जिससे वो उसको प्यार होता है और वो अपनी ज़िंदगी उसके साथ बिताने का प्लान करती है। लड़के की जो वाइफ है एडी की, उसकी कुछ समय पहले एक एक्सीडेंट में डेथ हुई। तो अब आप सोचेंगे थ्रिलर नॉवल है, एक लड़का है एक लड़की है, वो शादी करने वाले हैं, लड़के की वाइफ की डेथ हो चुकी है और थ्रिलर नॉवल का नाम है the wife upstairs. तो जैसे मेरे मन में विचार आया था कि ये तो कुछ कुछ सिंपल सी स्टोरी लग रही है कि वाइफ अपस्टेयर्स है, या तो वो होगा कि वाइफ को नहीं मरी होगी या कुछ उसके भूत आ गया होगा, तो थोड़ी प्रेडिक्टेबल स्टोरी है। वेल रेचल हॉकिंस, आपको यही बताऊंगा, एक बहुत प्रसिद्ध लेखिका है और बहुत बेस्ट सेलिंग नॉवल लिखे हैं उन्होंने, उनकी तारीफ ऐसे ही नहीं है। तो आप चांसेस are कि आप उस ट्रैप में रहेंगे कि story is likely to be very simple, कुछ ना कुछ उसके पास से रिलेटेड होगा और ऐसी कुछ नॉवल में होगा। तो जी नहीं, ऐसा नहीं है। नॉवल में काफ़ी कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं, काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं और मैं ज़्यादा नहीं जान के बताना चाह रहा क्योंकि ज़्यादा बताऊंगा तो जैसा मैंने रियलाइज़ करा मेरे को कुछ ना कुछ स्टोरी के बारे में आपको बताना पड़ेगा। बट फास्ट पेस थ्रिलर है, स्टिल मैं कहूँगा कि शायद एक एडिटिंग में थोड़ा सा मैं कहूँगा कि आ, कोशिश की जा सकती थी, बीस पच्चीस पेज कम किए जा सकते थे, but other than that still quite a fast pace thriller. और अगर आप थ्रिलर्स के शौकीन हैं तो अनडाउटेडली आपको ये बुक पसंद आएगी। और ये बुक मैंने रेचल हॉकिंस की पहली बुक पढ़ी है और ये पढ़ने के बाद मैं इस निष्कर्ष पे था कि मैं डेफिनेटली इनकी और बुक्स को कंसिडर कर सकता हूँ। तो डेफिनेटली थ्रिलर्स के शौकीन है तो ये बुक को ज़रूर पढ़िए।
Thank you very much for watching this video. Hope ये वीडियो आपको पसंद आया। मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को Subscribe कीजिए। Do give me the names of the books which you want me to review. And again, जैसा कि साल खत्म हो रहा है, wish you all a very happy new year 2024। Thank you.